अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। Unit number three factors and multiples lecture number eighteen. Last lecture में हमने हाईएस्ट कॉमन फैक्टर यानी एचसीएफ के बारे में पढ़ा था। आज हम प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड और लॉन्ग डिवीजन मेथड के बारे में पढ़ेंगे। पहले देखते हैं HCF by prime factorization method यानी आद आज़म बज़रिया मुफरिद तज्ज़ी। We can find the highest common factor HCF of two or more than two numbers by prime factorization. हम दो या दो से ज़्यादा आदाद का यानी नंबर्स का आद आज़म बज़रिया मुफरिद तज्ज़ी मालूम कर सकते हैं। To understand this method, let us consider numbers 72, 48 and 132 and find their HCF. इस तरीके को जानने के लिए आइए हम 72, 48 और 132 का आद आज़म मालूम करते हैं यानी एचसीएफ फाइंड करते हैं। इसके लिए हमारे पास थ्री स्टेप हैं। स्टेप नंबर वन है find the prime factors of each number. जो हमारे पास नंबर्स गिवन हैं उनके हम पहले प्राइम फैक्टर्स फाइंड करेंगे। तो देखें 72, अब हमने 72 के प्राइम फैक्टर्स फाइंड करने हैं तो उसके लिए क्या करेंगे, हम सबसे छोटे टेबल से स्टार्ट करेंगे, टू के टेबल से, ठीक है। या अगर टू के टेबल पर 72 जो है वो नहीं आ सकता तो फिर हम थ्री या फोर या फाइव या सिक्स स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले टू से हम स्टार्ट करते हैं, देखते हैं 72 आता है या नहीं। टू थ्री ज़ा सिक्स, वन कैरी, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो ये तो सॉल्व हो गया। आगे देखें टू वन ज़ा टू, वन कैरी, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू नाइन ज़ा एटीन। अब यहाँ देखें नाइन जो है वो टू के टेबल पर नहीं आता तो थ्री के टेबल पर आता है, तो इसलिए हम यहाँ थ्री लिखेंगे। थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री। अब ये क्या है, ये हमारे पास सेवेंटी टू के प्राइम फैक्टर्स हैं, ठीक है। आगे फोर्टी एट है हमारे पास, उसके भी सेम एज it is हम करेंगे। टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री। फोर्टी एट के ये हमारे पास प्राइम फैक्टर्स मौजूद हैं, ठीक है। आगे वन थर्टी टू है तो उसको देखते हैं, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, वन कैरी, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, इलेवन वन ज़ा इलेवन। ये जो हमारे पास नंबर्स हैं ये हमारे पास प्राइम फैक्टर्स हैं किसके, वन थर्टी टू के।
आगे देखें step number two, express the prime factors of each number, choose the common numbers from all sets. हर अदद के मुफरिद आद लिख कर तमाम सेटों में से मुश्तरक आद लिखें। The prime factors of 72, 72 के हमने प्राइम फैक्टर्स जो है उन्हें लिखा, ठीक है। प्राइम फैक्टर्स ऑफ 48, 48 के ये जो हमारे पास प्राइम फैक्टर्स हैं इन्हें हमने लिखा। उसके बाद the prime factors of 132, 132 के हमने प्राइम फैक्टर्स जो हैं वो लिखे, ठीक है। अब हमने क्या करना है कि जो हमारे पास नंबर इन तीनों में मौजूद है उसको इस तरह से हमने सर्कल कर लेना है, ठीक है। ये हमारे पास क्या है, कॉमन फैक्टर है। टू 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 तीनों में मौजूद है, ये क्या है, इसका कॉमन फैक्टर है। टू टू और टू फिर से मौजूद है तीनों में, तो ये भी इसका कॉमन फैक्टर है। थ्री थ्री और थ्री तीनों में थ्री मौजूद है, तो ये क्या है, ये इनका कॉमन फैक्टर है, यानी ऐसा नंबर जो तीनों में मौजूद है। आगे देखें, get the product of these chosen common factors to find the H C F. आदे आज़म मालूम करने के लिए इन मुश्तरक आदों का हासिल ज़रब लिखें, यानी ये जो कॉमन फैक्टर है इनको मल्टीप्लाई करेंगे, जो हमारे पास नंबर आएगा वो एच सी एफ होगा, ठीक है, यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होगा। तो देखें two multiply two multiply three, two two three, ठीक है, two multiply two multiply three, two two ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व आ गया। ट्वेल्व हमारे पास क्या है, इसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है। Thus the H C F of seventy two, forty eight and one thirty two is twelve, ठीक हो गया। ट्वेल्व जो है वो हमारे पास क्या है, इसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है। आगे देखें H C F by long division method. अब हमने आदे आज़म फाइंड करना है, ठीक है, बट किस मेथड से, लॉन्ग डिवीजन मेथड से, यानी बजरिया तकसीम। Sometimes we have very large numbers to find the highest common factors of such numbers through prime factorization is very difficult. बाज़ दफ़ा हमें बहुत बड़े आदाद का आदे आज़म मालूम करना पड़ता है, यानी बहुत बड़ी वैल्यू का हमें एच सी एफ फाइंड करना पड़ता है, ठीक है। इस तरह के आदाद को आदे आज़म बज़रिया मुफरिद तज्ज़ी भी मालूम करना बहुत मुश्किल हो जाता है, यानी जो हमारे पास बहुत बड़ी वैल्यू अगर आ जाएगी तो फिर हम उसको प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से भी उसको सॉल्व करना बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है। So here we can find the H C F of the given numbers by long division method. लिहाजा यहाँ हम दिए गए आदाद का आदे आज़म बज़रिया तकसीम मालूम करते हैं। तो फिर हम क्या करते हैं, उस बड़े वाले वैल्यू को उसका एच सी एफ फाइंड करने के लिए उस बड़े नंबर का हम लॉन्ग डिवीजन मेथड को यूज़ करते हैं, ठीक है। Let us make it clear by finding the HCF of 928 and 324. आइए हम इसे वाज़ेह करने के लिए 928 और 324 का आदि आज़म मालूम करते हैं, ठीक है। इसके भी थ्री स्टेप्स हैं। स्टेप नंबर वन क्या है, make the larger number the dividend and the smaller number to the divisor. अब इसका मतलब क्या है कि 928 और 324 हमारे पास गिवन है। 928 और 324 में से जो हमारे पास बड़ी वैल्यू होगी उसको हमने अंदर रखना है और जो छोटी वैल्यू होगी उसको हमने बाहर डिवाइड करना है उससे, ठीक है।
जो 324 है वो हमारे पास डिवाइज़र है और जो 928 है वो हमारे पास डिविडेंड है, ठीक है। अब देखें 324 को 2 से मल्टीप्लाई किया, ये वैल्यू है, इनको सब्ट्रैक्ट किया तो हमारे पास ये आंसर आ गया 280, ठीक हो गया। तो अब ये 2 क्या है, क्वोशेंट है, और 280 क्या है, रिमाइंडर है, ठीक है। हमने इस प्रोसेस को यानी लॉन्ग डिवीजन मेथड को तब तक हमने इस प्रोसेस को सॉल्व करना है, यानी इस, अ, क्वेश्चन को जो है वो सॉल्व करते जाना है जब तक कि हमारे पास रिमाइंडर जो है वो ज़ीरो ना बच जाए, खाली ज़ीरो, ठीक है। स्टेप नंबर 2 क्या है, make remainder the new divisor and old divisor the dividend, repeat the process until you get zero as remainder. बड़े अदद को मकसूम अलिया और छोटे अदद को तकसीम कुनिंदा बनाकर तकसीम का अमल करें, ठीक हो गया। यानी जो वैल्यू हमारे पास बड़ी है उसको अंदर रखें और जो छोटी वैल्यू उसको बाहर रख के हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। तो अब यहाँ देखें 928 है हमारे पास, बड़ी वैल्यू उसको हमने अंदर रखा, 324 को बाहर रखा, 2 से मल्टीप्लाई किया हमारे पास आ गया 648, सब्ट्रैक्ट किया 928 में से सिक्स ट्वेंटी, सिक्स फोर्टी एट को, हमारे पास 280 आ गया, ठीक हो गया। अब ये 280 जो है ये हमारे पास 324 से छोटा नंबर है, तो अब क्या करेंगे, 324 को अंदर रखेंगे और 280 से डिवाइड करेंगे क्योंकि ये छोटी वैल्यू है। 280 को 1 से मल्टीप्लाई किया 280 आ गया। अब इन वैल्यूज़ को सब्ट्रैक्ट किया हमारे पास 44 आ गया। 44 हमारे पास छोटा है और 280 बड़ी वैल्यू है, तो 280 को हम अंदर रखेंगे और 44 को बाहर 44 से डिवाइड करेंगे। 44 को 6 से मल्टीप्लाई किया 264 आ गया। इन वैल्यूज़ को सब्ट्रैक्ट किया 16। अब देखिए 16 छोटा है, 44 बड़ा है, 44 को हम अंदर रखेंगे, 16 को बाहर, 16 टू ज़ा थर्टी टू। अब इन वैल्यूज़ को सब्ट्रैक्ट किया 12 आ गया। 16 बड़ी वैल्यू है, इसको अंदर रखेंगे, 12 से डिवाइड करेंगे, 12 वन ज़ा ट्वेल्व, हमारे पास 4 बचा। अब 12 हमारे पास बड़ी वैल्यू है, 4 छोटी वैल्यू है, तो 12 को अंदर रखेंगे और 4 से डिवाइड करेंगे, 4 थ्री ज़ा ट्वेल्व, ठीक हो गया। अब हमारे पास रिमाइंडर 0 आ गया। हमने इस प्रोसेस को तब तक करना है जब तक हमारे पास रिमाइंडर 0 नहीं आ जाता, ठीक हो गया। और जो हमारे पास स्टेप नंबर 3 है उसमें हमारे पास क्या है कि ये जो 4 है, ये जो 4 है जिसकी वजह से हमारे पास रिमाइंडर 0 आया है, यहाँ पे जो भी नंबर होगा जिसकी वजह से हमारे पास रिमाइंडर 0 आया वो नंबर हमारे पास एच सी एफ कहलाता है। 4 क्या है, H C F. Step number 3 है the last divisor is the highest common divisor of two numbers, thus the HCF of 928 and 324 is 4. जैसे कि मैंने आपको बताया कि लास्ट पे जो नंबर हमारे पास होगा, जो भी नंबर होगा जिसको हम डिवाइड करेंगे और उसके बाद हमारे पास रिमाइंडर 0 आएगा, जिसकी वजह से हमारे पास रिमाइंडर 0 आए, ठीक है, वो नंबर जो है हमारे पास क्या कहलाता है, एच सी एफ कहलाता है। यहाँ पे हमारे पास 4 इसका एच सी एफ है, ठीक है।
एक्सरसाइज 3.4 है, question number 3, find the HCF of the following numbers using the prime factorization method. हमने एचसीएफ फाइंड करना है जो हमारे पास गिवन नंबर्स है 24 और 48, ठीक है। इनका हमने एचसीएफ फाइंड करना है, बट किस मेथड से, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से। प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड ये वाला हमारे पास है, ठीक है। तो देखिए 24 और 48 को सेपरेटली लिख लिया। अब हमने इनको डिवाइड किया इस तरह से, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री। और इसको क्या, टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू थ्री ज़ा सिक्स, थ्री वन ज़ा थ्री। अभी 24 के प्राइम फैक्टर्स ये हैं हमारे पास और 48 के प्राइम फैक्टर्स ये हैं हमारे पास। इनको हमने लिखा prime factors of 24 equals to two multiply two multiply two multiply three. और प्राइम फैक्टर्स ऑफ 48 हमने लिखे, ये जो हमारे पास 48 के प्राइम फैक्टर्स हैं इनको हमने लिखा यहाँ पे, ठीक है। अब हमने कॉमन फैक्टर्स देखे जो दोनों में मौजूद है नंबर, तो वो 2 है हमारे पास, 2 है फिर से, और फिर 3 है हमारे पास, ठीक है। उसके बाद क्या करें, ये कॉमन फैक्टर है हमारे पास 2 2 2 और 3, 2 2 2 और 3 हमारे पास क्या कॉमन फैक्टर है, यानी दोनों में मौजूद जो नंबर्स हैं वो हैं। अब हमने इन्हें मल्टीप्लाई किया, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर। अब ये जो 24 आया ये क्या है, ये इसका एच सी एफ है, ठीक है, यानी आधे आज़म है। आगे हमारे पास इसी का क्वेश्चन नंबर 3 का पार्ट 8 है, 22, 55, 110, ठीक है, 110। 22 है हमारे पास, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, इलेवन वन ज़ा इलेवन, ठीक है। अब ये 2 और 11 क्या है, ये इस 22 के हमारे पास क्या है, प्राइम नंबर्स हैं, सॉरी प्राइम फैक्टर्स हैं। इसी तरह से 55 के हम प्राइम फैक्टर्स फाइंड करेंगे, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, इलेवन वन ज़ा इलेवन, फाइव और इलेवन इसके प्राइम फैक्टर्स हैं। 110 है हमारे पास, टू फाइव ज़ा टेन, वन कैरी, टू फाइव ज़ा टेन, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, इलेवन वन ज़ा इलेवन। अब इसके प्राइम फैक्टर्स ये हैं हमारे पास। अब हम लिखेंगे फैक्टर्स ऑफ 22, ठीक है, प्राइम फैक्टर्स लिख लें या फिर फैक्टर्स लिख लें, ठीक है, प्राइम फैक्टर्स ऑफ 22 लिखें या फिर फैक्टर्स ऑफ 22 लिख लें, एक ही बात है। तो देखें हमारे पास इसके कौन से प्राइम फैक्टर्स 2 और 11 है, 2 मल्टीप्लाई 11, और इसके कौन से हैं 5 और 11, तो वो हमने लिखे। और fact-, prime factors of 110 कौन से हैं हमारे पास, 2 5 11, वो भी हमने लिख दिए। अब देखें हमने कॉमन फैक्टर फाइंड करना है, यानी जो तीनों में मौजूद नंबर है वो कौन सा है, 11 तीनों में मौजूद है, तो ये इसका कॉमन फैक्टर है, ठीक हो गया। इसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर भी यही है, 11 ही है, ठीक है। आगे हमारे पास है question number 4, find the HCF of the following numbers by using the Division method, long division method. हमने एच सी एफ फाइंड करना है नंबर्स का, इन दोनों नंबर्स का एच सी एफ फाइंड करना है, बट किस मेथड से? लॉन्ग डिवीजन मेथड से। पहले हमने कौन सा मेथड किया? प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड। अब हमने करना है लॉन्ग डिवीजन मेथड। तो देखें 276 और 161 में से बड़ी वैल्यू कौन सी है? 276, 276 बड़ा है और 161 छोटा है। हमने बड़ी वैल्यू को अंदर रखा, छोटी वैल्यू को बाहर रखा, ठीक है, और इनको डिवाइड किया। 161 वन ज़ा 161, इनको सब्ट्रैक्ट किया, 115 आ गया हमारे पास। अब ये वैल्यू बड़ी है, ये वैल्यू छोटी है, बड़ी वैल्यू को हमने उठा के अंदर रख दिया और जो छोटी वैल्यू उसको उससे हमने डिवाइड किया। वन वन फाइव मल्टीप्लाई वन किया तो 115 आ गया हमारे पास, इनको सब्ट्रैक्ट किया 46। अब 115 बड़ी वैल्यू है, इसको अंदर रखा, 46 छोटी वैल्यू इससे डिवाइड किया, 46 टू ज़ा नाइन्टी टू, ठीक हो गया। इनको सब्ट्रैक्ट किया 23 आ गया। अब बड़ी वैल्यू हमारे पास 46 है, उसको अंदर रखा हमने, 23 को 2 से मल्टीप्लाई किया 46 आ गया, रिमाइंडर 0 बचा, ठीक है, रिमाइंडर 0 बचा। अब देखें ये जो नंबर है इसकी वजह से हमारे पास रिमाइंडर 0 आया है ना, जो लास्ट नंबर ये हमारे पास 23 है, ठीक है। तो ये 23 क्या है? ये इसका एच सी एफ है, यानी आधे आज़म है। इसका लास्ट पार्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 4 का, 399, 665 एंड 1463। अब देखें यहाँ पे हमारे पास 3 वैल्यूज़ आ गई हैं, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जो हमारे पास सबसे बड़ी वैल्यू है उसको अंदर रखेंगे और जो उससे थोड़ी सी छोटी वैल्यू होगी उसको बाहर रख के डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो हमने इसी तरह से किया, बड़ी जो सबसे बड़ी वैल्यू है उसको अंदर रखा, जो उससे थोड़ी छोटी वैल्यू है उसको बाहर रखा, ठीक है। तो 665 को 2 से मल्टीप्लाई किया, 1330 आया, दोनों को सब्ट्रैक्ट किया 133। अब 665 बड़ी वैल्यू है इसको अंदर रखा और ये वैल्यू छोटी से हमने डिवाइड किया, 5 से मल्टीप्लाई किया, ये आ गया हमारे पास 665, रिमाइंडर हमारे पास 0 बचा, ठीक है। तो अब ये देखें 133 जो है ये इसका एच सी एफ होना चाहिए, यानी आधे आज़म होना चाहिए। तो इसको क्लियर करने के लिए कि क्या यही इसका आधे आज़म है, तो हम क्या करेंगे, जो हमारे पास 399 आखिरी वैल्यू बची है, जो सबसे छोटी वैल्यू बची है, उसको हम अंदर रखेंगे और जो आधे आज़म है हमारे पास, यानी जो जिस ये जो नंबर हमारे पास लास्ट में मौजूद है, इसको हम बाहर रखेंगे, ठीक है, और फिर डिवाइड करेंगे। इसको हमने 3 से मल्टीप्लाई किया, 399 आ गया, रिमाइंडर 0। अगर रिमाइंडर 0 आ जाए तो इसका मतलब ये है कि ये जो नंबर है हमारे पास, ये हमारे पास एच सी एफ है, ठीक है, ये हमारे पास हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है, यानी आधे आज़म है, ठीक हो गया। अगर हमारे पास 3 नंबर्स गिवन हो तो सबसे बड़ी वैल्यू हमने अंदर रखनी है, उससे थोड़ी छोटी वैल्यू से हमने डिवाइड करना है और तब तक इस प्रोसेस को करना है जब तक रिमाइंडर 0 ना आ जाए। और जिसकी वजह से रिमाइंडर 0 आ जाएगा, ठीक है, वो लास्ट नंबर जो होगा वो एच सी एफ होता है, लेकिन हमने उसको ये भी चेक करना है कि जो हमारे पास सबसे छोटी वैल्यू बच गई है ना, क्वेश्चन में, उससे उसको कंप्लीट जो है ये डिवाइड करे, ठीक है, उसका भी रिमाइंडर ज़ीरो आए, ठीक है, फिर ये हमारे पास एच सी एफ होगा। अच्छा बच्चों, इसके बाकी पार्ट्स अपने अपने होमवर्क में करने हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़।